हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है मावले रायो और मैं नूट्रिशन और वैलनेस अड़वाईजर हूँ आज के वीडियो में मैं आपको कोई फूड या फूड सप्लिमेंट्स के बारे में इन्फर्मेशन देने के लिए नहीं जा रहे हूँ लेकिन आज के वीडियो में मैं आपको आप अपने घर में बहुती इजीली इको फ्रेंडली तरीकों से और बीना महनत किये कैसे कपड़े दो सकते हूँ उसके बारे में इन्फर्मेशन देने के लिए जा रहे हूँ सब को कपड़े दोने कितने पसंद आते हैं आते हैं किसी को भी बहुत जादा महनत करके कपड़े दोने पसंद नहीं आते हैं इसके लिए M.V. ने अपनी होम केर की रेंज में बनाया है S8 गेलजाइम जो बहुती इजीली कपड़े में से दाग धब्बे निकालके कपड़े को बहुती क्लीन करता है आज मैं S8 के बारे में डीटर्स में इंफर्मेशन दूँगी और एक डेमो करके भी दिखाऊंगी तो अब वीडियो अंतक जरूर देखना और जो भी लोग मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं लोग मेरे वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरू करना एमवे की होम केर की रेंज में आने वाले सारे प्रोडक्स एको फ्रेंडली है याने कि ये पर्यावरण को दूशीत नहीं करता है और ये अपने घर का गंटों का काम मिनिटों में कर देता है एमवे की होम केर की रेंज में आने वाला ये लॉंट्री डिटर्जन्ट लिक्विड है और बहुती जादा कॉंसेंट्रेट भी है ये बायो डिग्रेडेबल है याने कि इसमें कोई भी प्रकार के हमफुल केमिकल्स का उप्योग नहीं किया है और उसमें से जो लास्ट प्रोड़क्ट बनते हैं वो भी परियावरन को दूश्रीत नहीं करता है और ये 1960 में लॉंच हुआ है तो इसको 60 असाल कंप्लीट भी हो गया है एमवे की होमकेर की रेंज में आने वाले सारे प्रोड़क्स बायोक्वेस्ट फ्योर्मिला से बनाया गया है बायोक्वेस्ट फ्योर्मिला ये एमवे का पेटन फ्योर्मिला है जिसमें कोई भी प्रकार के हमफुल केमिकल्स का उप्योग नहीं किया गया है ऐसे liquid laundry detergent 4 in 1 है याने कि इस एक ही liquid से आप 4 काम कर सकते हो सबसे पहला आप इसको pre treatment भी कर सकते हो याने कि कपड़ों के उपर जो भी दाग धब्बे लगे है उसको उपर आप रगड के उसको clean कर सकते हो ये कपड़े को अच्छे से wash करता है और साथ में ये कपड़े को soft और smooth भी बनाता है और ये कपड़े को नई चमक भी देता है और उसके डालने से कपड़े के color चला नहीं जाता है याने कि कपड़े का color बर करार रहता है ऐसे कपड़ों में कोई भी प्रकार के harmful residuals नहीं छोड़ता है नॉर्मली हम लोग जो कपड़े धोने के लिए powder यूज़ करते उसके अंदर fillers रहते और ये fillers कपड़ों के छीदरों में फस जाता है और उसकी वज़ा से कपड़े कड़क हो जाते और कभी-कभी ऐसे कपड़े पहनने की वज़ा से शरीर के उपर रेशिश भी आ जाते है तो ऐसे इट से कपड़े धोने से ऐसा कोई प्रोब्लेम नहीं आता है क्योंकि ये liquid detergent है और इसके अंदर कोई भी प्रकार के harmful residuals नहीं रहते है ये low forming formula से बनाये गया प्रोडक्स है उसकी वज़ा से इसमें कम जग आते है और कम जग होने की वज़ा से कपड़े कम पानी में धो जाते है याने कि आप अपने हाँ से कपड़े धोते हो तो बहुती कम पानी में ज़ादा कपड़ा धूलते है इसमें natural softner भी डाला हुआ है जो coconut derivatives में से बनाये हुआ है और ये कपड़े को ज़्यादा soft बनाता है और उसकी वज़ा से आपको अलग से कोई भी softner डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और ये हमारे हाथों को भी नरम रखता है और ये allergy और dermatologically tested है S8 कपड़ों को और कोई भी temperature वाला पानी हो याने के गरम हो या ठंडा हो दोनों में equally clean करता है इसमें रहा dual enzyme कपड़ों को बहुती अच्छे से clean करता है और उसमें से दाग दबे को निकालता है अभी मैं आपको उसका demo करके भी दिखा रही हूँ मैंने दो ग्लास में पानी लिया हुआ है एक ग्लास में मैं सबसे पहले ये MB का जो S8 है वो डालती हूँ आप देख सकते हो कि इसमें एक fluorescent agent है जो कपड़े के चमक को वैसे का वैसा बरकरार रखता है और ये कपड़े को नई चमक देता है अभी मैं दूसरे ग्लास में भार का जो कोई भी पावडर रहता है वो डाल रही हूँ ये पावडर है कोई भी एक्स प्रांट का जो मैं इसमें डाल रही हूँ अभी आप दोनों का कलर भी देख सकते हो थोड़ी देर में आपको पता चलेगा कि दोनों के कलर में क्या फर्क है इसमें नीचे फीलर्ज भी रहते है अभी इसमें कोई हमफूल केमिकल्स है कि निवू दिखाने के लिए मैं इसके अंदर हल्दी डालती हूँ यानि कि हल्दी है वो एसीडिक जो भी केमिकल्स वाली चीज रहते हैं उसके उपर जादा रियक करती है तो मैं दोनों में ही थोड़ा थोड़ा हल्दी डालती हूँ यह भार का पावडर वाला है आप देख सकते हो उसका कलर कैसे रेड में चेंज हो गया है और यह हल्दी वाला अपना ऐसेट है जिसका कलर वैसे का वैसा है यानि कि इसमें कोई भी प्रकार के हमफुल केमिकल्स नहीं डाला हुआ है तो फ्रेंट्स अभी मैंने आपको ऐसेट का डीटेल्स में इंफर्मेशन दिया और आपको एक डेमो करके भी दिखाया और अगर आपको ऐसे ही कोई और प्रोडक्स के बारे में डीटेल्स में इंफर्मेशन चाहिए तो आप मेरे को कॉमेट बॉक्स में लिख के जरूर से पूछ सकते हो और अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरू करना